tabulate the differences in the characteristics of states of matter, number a question first states of matter में हमें differences find करना है, तो states of matter क्या होता है, solid liquid or gas, ये तीनों क्या है, states of matter है तो इन में हम differences find करेंगे अभी, तो किस-किस respect में differences find करेंगे, वो मैंने characteristics बार्ट में लिख चुका है पहला है shape और volume को लेके हम solid liquid or gas में difference find करेंगे then compressibility, fluidity, filling a gas container, kinetic energy, density तो solids have a fixed shape and a fixed volume solids का क्या होता है? एक fixed shape भी होता है और एक fixed volume भी होता है example के लिए आप कुछ भी ले सकते हैं suppose iron rod जो कि हमने ओपर ही लिया liquid, liquid का volume तो fixed होता है लेकिन उसका fixed shape नहीं होता है अगर आप पानी को jar में डाले तो वो jar का shape ले लेगा अगर आपको बाल्ती में डाले तो वो बाल्ती का shape ले लेगा तो यानि कि उसका कोई shape नहीं होता आप जहां डाले उसका ही वो shape ले लेता है यानि कि they take the shape of the container similarly gases का भी कोई shape नहीं होता आप balloon में बढ़ा दीजे तो वो balloon का shape ले लेगा एक round shape का balloon बनाएए तो round अगर cylindrical तो वो cylindrical shape ले लेगा तो यानि कि gas का भी कोई shape नहीं होता और नहीं उसका कोई volume होता है ठीक है वो किसका shape लेता है वो भी container का shape ले लेता है अब compressibility compressibility solids में जो होता है वो बहुत कम होता है अब आप एक table को क्या आप compress कर सकते हैं उंगली से दबाईए नहीं होगा वो compress नहीं होगा तो इसलिए हमने लिखा है कि solids cannot be compressed much लेकिन यहां पर मैंने much word के use q क्या है देखे suppose आप एक sponge लीजिए या फिर आप cotton ही लीजिए उपर में जो हमने consider किया था उपर वाले example में तो उसको अगर हम हाथ से दबाए तो वो थोड़ा सा compress होगा तो इसलिए हम generally हर solid के लिए यहां पर लिख रहे हैं आप लेकेबल नहीं होता इसलिए हमने लिखा है देके not be compressed much liquids liquids को भी आप पाने को दबाए तो थोड़ा सा तो दबेगा लेकिन आप दबा नहीं सकते आपका उंगली अंदर चला जागा तो उसलिए हम लिखते हैं कि liquids cannot be compressed much लेकिन gases can be compressed easily मैंने LPG का example दिया था तो LPG में जो होता है वो gas को ही compress करके वो liquid बनाते हैं liquefied petroleum gas LPG का full form है तो यानि कि gas को हम compress कर सकते हैं और compress करके वो liquid में भी transfer कर सकते हैं तीसरा है fluidity तो solid को आपने कभी flow करते वे देखा हैं नहीं कोई भी solid flow नहीं करता तो उसलिए solids do not flow liquids generally they flow easily generally क्यों लिखा गया है because water जो होता है वो easily flow कर सकता है लेकिन suppose हमने honey लिया तो वो easily flow नहीं करेगा वो थोड़ा थीक होता है उसके बीच में forces of attraction water से ज्यादा होता है इसलिए वो इतना easily flow नहीं करेगा तो इसलिए हमने लिखा है कि generally they flow easily general case में बट हर case में नहीं होता मतलब flow तो करेंगे लेकिन इतना easily flow नहीं करेंगे like honey हो गया वो थोड़ा थीक होता है glycerine हो गया इसलिए इसलिए फ्लो नहीं करते लेकिन gases gases they flow easily कोई भी टाइप का गैस हो वो easily flow कर सकता है filling a gas container solids में देखे they do not fill the container completely suppose आपने एक डब्बे में चीनी रखा तो आप देखेगा ऊपर तक चीनी फिलप तो आप कर सकते हैं लेकिन चीनी क्या होता है चोटा-चोटा क्यूब्स होता है ना चोटे-चोटे क्यूब्स होते तो उसमें आप जितना भी फिलप करें कहीं न कहीं तो चोटा-चोटा स्पेस रही जाएगा तो इसलिए solids do not feel their container completely liquids also do not feel their container completely अप जितना भी वो थोड़ा से जगा रही जाता इसमें भी लेकिन gases they feel the container completely वो completely occupy कर सकते हैं space क्योंकि उनके बीच force of attraction बहुत कम होता है तो वो हर तरफ move कर सकते हैं और container के हर direction में वो जाके container को fill कर देते हैं kinetic energy solids में जो kinetic energy होता है वो सबसे कम होता है क्योंकि वो बहुत closely packed रहते हैं तो एक दूसरे से हट कर वो kinetic energy मतलब की speed होता है right मतलब speed नहीं होता लेकिन speed के साथ आप relate कर सकते हैं तो kinetic energy उनमें सबसे कम होता है क्योंकि उनके बीच force of attraction बहुत जाता होता है solid particles के बीच तो इसलिए वो easily move नहीं कर सकते हैं तो उनका kinetic energy lowest होता है liquids में kinetic energy medium intermediate after medium होता है और gases में maximum kinetic energy होता है gases को आप अगर देखे तो वो एकदम freely हर जगा move कर सकते हैं तो इसलिए उनके बीच क्योंकि attraction सबसे कम होता है उनके particles के बीच तो उनमें maximum kinetic energy होता है densities solids क्या होता है heavy होता है solids में जो particles होते हैं वो closely packed होते हैं और वो heavy होते हैं comparatively तो इसलिए उनका density जो होता है mass per unit volume सबसे high होता है liquids में moderate होता है और gases में low density होता है ठीक है अब हम question number B देखेंगे question number B है comment अपन दी following rigidity, compressibility, fluidity, filling a gas container, shape, kinetic energy and density इन सारे terms पे हमें comment करना है तो देखें rigidity, rigidity refers to the property of being inflexible or stiff in other words, it refers to the property of resisting change in shape solids are rigid but liquids and gases are not तो rigidity यानि की stiffness, solids क्या होते है वो बहुत stiff होते हैं उनको आप press भी करें तो वो उपना shape जो है change नहीं करते हैं तो यही मैंने यहापर लिखा है कि it refers to the property of resisting change in shape यानि की वो अपना अगर आप उसके shape को change करने की कोशिस करेंगे तो वो रेजिस्ट करेगा इंकार करेगा अपनी shape को change करने से तो इस property को rigidity कहा जाता है, solids में जो होता है solids में rigidity सबसे ज़्यादा होता है लेकिन liquids or gases rigid नहीं होते हैं वो stiff नहीं होते हैं अब compressibility देखें, it refers to the property of being flexible, in other words it refers to the property of being able to undergo change in volume under applied pressure यानि की compressibility क्या है, in other words आप मतलब in other terms आप कह सकते हैं, flexibility को आप compressibility कह सकते हैं अगर आप एक मतलब मान लिजे पानी, पानी को अगर आप दबाए, मतलब आप pressure दे तो वो थोड़ा सा compress होगा अगर आप gases को दबाए, तो और ज़्यादा compress होगा, easily compress होगा, तो वो अपना volume change करेगा, under pressure तो इस volume change करने के process को under pressure में जो volume change करते हैं, इसे कहते हैं compressibility तो gases can be compressed easily, but liquids and solids cannot be compressed much fluidity, fluidity क्या होता है, it refers to the property of being able to flow, flow करने की property को fluidity कहा जाता है gases और liquids जो होते हैं, वो easily flow कर पाते हैं, लेकिन solids easily flow नहीं करते हैं तो fluidity, gases और liquids follow करते हैं, but solids flow नहीं करते हैं, या फिर fluidity property को solids follow नहीं करते हैं, filling a gas container, solids and liquids do not fill the container completely but gases fill the container completely, as the force of attraction in gases is very low and they can move freely in all directions solids और liquids में जो होता है, वो container को completely fill नहीं कर पाते हैं, ये मैंने table में भी समझाया था क्यों लेकिन gas जो होते हैं, वो completely fill करते हैं container को, क्योंकि उनके भी जो attraction force होता है वो बहुत कम होता है, तो वो हर direction में move कर सकते हैं easily, और हर direction में move करके वो container का पूरा space cover करते हैं, और इसी लिए gas जो होते हैं, वो container को completely fill कर पाते हैं लेकिन solids और liquids fill नहीं कर पाते, अब देखते हैं दूसरा slide shape, kinetic energy or density, shape, due to maximum force of attraction in solids, they have a fixed shape but as the force of attraction decreases in liquids and gases, they cannot have a fixed shape, instead they acquire the shape of the container in which they are placed यानि कि solids में force of attraction, जो आकर्शन force होता है, वो सबसे ज़्यादा होता है इसलिए वो particles को एक दूसरे के एकदम close रखते हैं और एक fixed shape acquire करते हैं लेकिन liquids और gases जो होते हैं, उनके बीच force of attraction उतना strong नहीं होता, थोड़ा कम होता है तो इसलिए वो अपने particles को इतना close नहीं कीच पाते हैं और इसलिए वो एक rigid shape acquire नहीं कर पाते हैं तो उनका एक fixed shape नहीं होता, वो जहां मतलब जिस container में आप डालिये, वो उनका ही shape acquire करते हैं kinetic energy, kinetic energy is inversely proportional to the force of attraction between the particles यानि की अगर force of attraction कम होगा, तो kinetic energy जादा होगा यह है force of attraction और यह है kinetic energy, तो अगर force of attraction decrease होता है, तो kinetic energy increase होगा यह है inversely का मतलब, तो हमने देखा है कि gases में जो होता है, force of attraction सबसे कम होता है तो इसलिए kinetic energy maximum होता है, gases में intermediate होता है, liquids में kinetic energy और solids में होता है kinetic energy सबसे कम होता है, क्योंकि उनके बीच, solid particles के बीच, जो force of attraction होता है, वो सबसे ज़्यादा होता है density, it is defined as mass per net volume, solids have maximum density, liquids have intermediate and gases have the lowest density तो ये भी मैंने table में समझाया ही था, solids का maximum density होता है, क्योंकि उनके particles बहुत close रहते है तो एक दूसरे के सामने रहते है, तो mass per net volume उनका ज़्यादा होता है, तो इसलिए उनका density भी ज़्यादा होता है similarly liquids में density कम होता है, क्योंकि mass per net volume, particles होता है, कम होता है और gases में सबसे lowest density होता है अब चलिए देखते हैं, दूसरे slide क्योंकि उनका ज़्यादा होता है